नमस्कार विद्यार्थियों, आज हम कक्षा सात वसंत भाग दो के दसवें पाठ अपूर्व अनुभव का अध्ययन करेंगे। यह पाठ तोतो चाँद साहित्य से लिया गया है। तोतो चाँद विश्व साहित्य की एक अमूल्य निधि है, जो मूलतः जापानी भाषा में लिखी गई है। इसका अनुवाद विश्व की कई भाषाओं में हो चुका है। यह एक ऐसी अद्भुत पाठशाला और उसमें पढ़ने वाले बच्चों की कहानी है, जिनके लिए रेल के डिब्बे कक्षाएँ थीं, गहरे जड़ों वाले पेड़ पाठशाला का गेट, शाखा बच्चों के खेलने के कोने। इस अनोखे स्कूल के संस्थापक थे श्री कोबायाशी। लेखिका स्वयं इस स्कूल की छात्रा थीं। उन्हीं के बचपन के अनुभवों पर आधारित है पुस्तक तोतो चाँद और उसका यह अंश अपूर्व अनुभव। इसका यहाँ जो हिंदी अनुवाद दिया गया है, वो पूर्वा याज्ञिक कुशवाहा जी ने किया है। तो पाठ इस तरह से शुरू होता है। सभागार में शिविर लगने के दो दिन बाद तोतो चाँद के लिए एक बड़ा साहस करने का दिन आया। इस दिन उसे यासुकी चाँद से मिलना था। इस भेद का पता ना तो तोतो चाँद के माता पिता को था, ना ही यासुकी चाँद के। उसने यासुकी चाँद को अपने पेड़ पर चढ़ने का न्योता दिया था। यासुकी चाँद विद्यालय का एक बच्चा था, उसका मित्र था, जो कि विकलांग था। और उस विद्यालय में, यानी तोमोए विद्यालय का नाम है, तोमोए में हर एक बच्चा बाग के एक एक पेड़ को अपने खुद के चढ़ने का पेड़ मानता था। तोतो चाँद का पेड़ मैदान के बाहरी हिस्से में कुहुन बुत्सु जाने वाली सड़क के पास था। बड़ा सा पेड़ था उसका। चढ़ने जाओ तो पैर फिसल फिसल जाते, पर ठीक से चढ़ने पर ज़मीन से कोई छह फुट की ऊंचाई पर एक द्विशाखा तक पहुँचा जा सकता था। बिल्कुल किसी झूले सी आरामदेह जगह थी ये। तोतो चाँद अक्सर खाने की छुट्टी के समय या स्कूल के बाद ऊपर चढ़ी मिलती। वहाँ से वह सामने दूर तक ऊपर आकाश को या नीचे सड़क पर चलते लोगों को देखा करती थी। बच्चे अपने अपने पेड़ को निजी संपत्ति मानते थे। किसी दूसरे के पेड़ पर चढ़ना हो तो उससे पहले पूरी शिष्टता से, माफ़ कीजिए, क्या मैं अंदर आ जाऊँ? पूछना पड़ता था। यासुकी चाँद को पोलियो था, इसलिए वह ना तो किसी पेड़ पर चढ़ पाता था और ना किसी पेड़ को निजी संपत्ति मानता था। अतः तोतो चाँद ने उसे अपने पेड़ पर आमंत्रित किया था, पर यह बात उन्होंने किसी से नहीं कही, क्योंकि अगर बड़े सुनते तो ज़रूर डांटते।
घर से निकलते समय तोतो चाँद ने माँ से कहा कि वह यासुकी चाँद के घर डेनेन चोफू में जा रही है। डेनेन चोफू जगह का नाम है और वहाँ यासुकी चाँद का घर है। चूँकि वह झूठ बोल रही थी, इसलिए उसने माँ की आँखों में नहीं झांका। वह अपनी नज़रें जूतों के फीतों पर ही गड़ाए रही। रॉकी, जो कि तोतो चाँद का कुत्ता था, उसके पीछे पीछे स्टेशन तक आया। जाने से पहले उसे सच बताए बिना तोतो चाँद से रहा नहीं गया। कुत्ते को सच बताने के दो फ़ायदे हो गए। एक तो कुत्ता किसी से कहेगा नहीं ये बात, और दूसरा जो झूठ बोलने का भार तोतो चाँद पर था, उसके मन में ग्लानि का भाव था, उससे भी वो मुक्त हो गई। उसने रॉकी को बताया, मैं यासुकी चाँद को अपने पेड़ पर चढ़ने देने वाली हूँ। जब तोतो चाँद स्कूल पहुँची तो रेल पास उसके गले के आसपास हवा में उड़ रहा था। यासुकी चाँद उसे मैदान में क्यारियों के पास मिला। गर्मी की छुट्टियों के कारण सब सूना पड़ा था। यासुकी चाँद उससे कुल जमा एक ही वर्ष बड़ा था, पर तोतो चाँद को वह अपने से बहुत बड़ा लगता था। जैसे ही यासुकी चाँद ने तोतो चाँद को देखा, वह पैर घसीटता हुआ उसकी ओर बढ़ा। उसके हाथ अपनी चाल को स्थिर करने के लिए दोनों ओर फैले हुए थे। तोतो चाँद उत्तेजित थी। वे दोनों आज कुछ ऐसा करने वाले थे जिसका भेद किसी को भी पता न था। वह उल्लास में ठिठिया कर हंसने लगी। यासुकी चाँद भी हंसने लगा। तोतो चाँद यासुकी चाँद को अपने पेड़ की ओर ले गई और उसके बाद वह तुरंत चौकीदार के छप्पर की ओर भागी। जैसा उसने रात को ही तय कर लिया था, वहाँ से वह एक सीढ़ी घसीटती हुई लाई। उसे तने के सहारे ऐसे लगाया जिससे वह द्विशाखा तक पहुँच जाए। वह कुर्सी से ऊपर चढ़ी और सीढ़ी के किनारे को पकड़ लिया। तब उसने पुकारा, ठीक है, अब ऊपर चढ़ने की कोशिश करो। यासुकी चाँद के हाथ पैर इतने कमज़ोर थे कि वह पहली सीढ़ी पर भी बिना सहारे के चढ़ नहीं पाया। इस पर तोतो चाँद नीचे उतर आई और यासुकी चाँद को पीछे से धकियाने लगी। पर तोतो चाँद थी छोटी और नाजुक सी। इससे अधिक सहायता क्या करती? यासुकी चाँद ने अपना पैर सीढ़ी पर से हटा लिया और हताशा से सिर झुकाकर खड़ा हो गया। तोतो चाँद को पहली बार लगा कि काम उतना आसान नहीं है जितना वह सोचे बैठी थी। अब क्या करे वह? यासुकी चाँद उसके पेड़ पर चढ़े, यह उसकी हार्दिक इच्छा थी। यासुकी चाँद के मन में भी उत्साह था। वह उसके सामने गई। उसका लटका हुआ चेहरा इतना उदास था कि तोतो चाँद को उसे हंसाने के लिए गाल फुलाकर तरह तरह के चेहरे बनाने पड़े। ठहरो, एक बात सूझी है। वह फिर चौकीदार के छप्पर की ओर दौड़ी और हर एक चीज़ उलट पुलट कर देखने लगी। आखिर उसे एक तिपाई सीढ़ी मिल गई, जिसे थामे रहना भी ज़रूरी नहीं था। वह तिपाई सीढ़ी को घसीट कर ले आई तो अपनी शक्ति पर हैरान होने लगी।
तिपाई की ऊपरी सीढ़ी द्विशाखा तक पहुँच रही थी। देखो, अब डरना मत, उसने बड़ी बहन की सी आवाज़ में कहा। यह डगमगाएगी नहीं। यासुकी चाँद ने घबराकर तिपाई सीढ़ी और पसीने से तरबतर तोतो चाँद की ओर देखा। उसे भी काफ़ी पसीना आ रहा था। उसने पेड़ की ओर देखा और तब निश्चय के साथ पाँव उठाकर पहली सीढ़ी पर रखा। उन दोनों को यह बिल्कुल भी पता न चला कि कितना समय यासुकी चाँद को ऊपर तक चढ़ने में लगा। सूरज का ताप उन पर पड़ रहा था, पर दोनों का ध्यान यासुकी चाँद के ऊपर तक पहुँचने में रमा था। तोतो चाँद नीचे से उसका एक एक पैर सीढ़ी पर धरने में मदद कर रही थी। अपने सिर से वह उसके पिछले हिस्से को भी स्थिर करती रही। यासुकी चाँद पूरी शक्ति के साथ जूझ रहा था और आखिर वह ऊपर पहुँच गया। हुर्रे! पर उसे अचानक सारी मेहनत बेकार लगने लगी। तोतो चाँद तो सीढ़ी पर से छलांग लगाकर द्विशाखा पर पहुँच गई, पर यासुकी चाँद को सीढ़ी से पेड़ पर लाने की हर कोशिश बेकार रही। यासुकी चाँद सीढ़ी थामे तोतो चाँद की ओर ताकने लगा। तोतो चाँद की रुलाई छूटने को हुई। उसने चाहा था कि यासुकी चाँद को अपने पेड़ पर आमंत्रित कर तमाम नई नई चीज़ें दिखाए, पर वह रोई नहीं। उसे डर था कि उसके रोने पर यासुकी चाँद भी रो पड़ेगा। उसने यासुकी चाँद का पोलियो से पिचकी और अकड़ी उंगलियों वाला हाथ अपने हाथ में थाम लिया। उसके खुद के हाथ से वह बड़ा था, उंगलियाँ भी लंबी थी। देर तक तोतो चाँद उसका हाथ थामे रही, तब बोली, तुम लेट जाओ, मैं तुम्हें पेड़ पर खींचने की कोशिश करती हूँ। उस समय द्विशाखा पर खड़ी तोतो चाँद द्वारा यासुकी चाँद को पेड़ की ओर खींचते अगर कोई बड़ा देखता तो वह ज़रूर डर के मारे चीख उठता। उसे वे सच में जोखिम उठाते ही दिखाई देते, पर यासुकी चाँद को तोतो चाँद पर पूरा भरोसा था और वह खुद भी यासुकी चाँद के लिए भारी खतरा उठा रही थी। अपने नन्हे नन्हे हाथों से वह पूरी ताकत से यासुकी चाँद को खींचने लगी। बादल का एक बड़ा टुकड़ा बीच बीच में छाया करके उन्हें कड़कती धूप से बचा रहा था। काफ़ी मेहनत के बाद दोनों आमने सामने पेड़ की द्विशाखा पर थे। पसीने से तरबतर अपने बालों को चेहरे पर से हटाते हुए तोतो चाँद ने सम्मान से झुककर कहा, मेरे पेड़ पर तुम्हारा स्वागत है। यासुकी चाँद डाल के सहारे खड़ा था। कुछ झिझकता हुआ वह मुस्कुराया। तब उसने पूछा, क्या मैं अंदर आ सकता हूँ? उस दिन यासुकी चाँद ने दुनिया की एक नई झलक देखी, जिसे उसने पहले कभी ना देखा था। तो ऐसा होता है पेड़ पर चढ़ना, यासुकी चाँद ने खुश होते हुए कहा।
वे बड़ी देर तक पेड़ पर बैठे बैठे इधर उधर की गप्पे लड़ाते रहे। मेरी बहन अमेरिका में है, उसने बताया है कि वहाँ एक चीज़ होती है, टेलीविज़न। यासुकी चान उमंग से भरा बता रहा था। वह कहती है कि जब वह जापान में आ जाएगा तो हम घर बैठे बैठे ही सुमो कुश्ती देख सकेंगे। वह कहती है कि टेलीविज़न एक डिब्बे जैसा होता है। तो तो चान उस समय यह तो न समझ पाई कि यासुकी चान के लिए जो कहीं भी दूर तक चल नहीं सकता था, घर बैठे चीज़ों को देख लेने के क्या अर्थ होंगे। वह तो यही सोचती रही कि सुमो पहलवान घर में रखे किसी डिब्बे में कैसे समा जाएँगे। उनका आकार तो बड़ा होता है, पर बात उसे बड़ी लुभावनी लगी। उन दिनों टेलीविज़न के बारे में कोई नहीं जानता था। पहले पहल यासुकी चाँद ने ही तोतो चाँद को उसके बारे में बताया था। पेड़ मानो गीत गा रहे थे और दोनों बेहद खुश थे। यासुकी चाँद के लिए पेड़ पर चढ़ने का यह पहला और अंतिम मौका था। पाठ समाप्त हुआ। मैं उम्मीद करती हूँ आपको ये पाठ बहुत अच्छा लगा होगा। यदि पाठ अच्छा लगा है तो लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।